एक बहुत ही एक्सक्लूसिव खबर। जी हाँ, खबर ये कि भाई पवन सिंह जहाँ होते हैं वहाँ किसी और का सिक्का नहीं चल सकता। जी हाँ, आज हमारी ये खबर जो है वो एक बहुत बड़ी खबर इसलिए हम कह रहे हैं कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे हिंदी कलाकारों को अपने कैरियर के ढलान में, जहाँ अब उनके कैरियर नहीं चलते हैं, फिर वो बॉलीवुड के जो सिंगर भी हों या बहुत बड़े एक्टर हों, वो भोजपुरी में काम कर लेते हैं क्योंकि उनके कैरियर की एक ढलान। लेकिन क्या आपने कभी किसी टॉप के हीरो को या टॉप के सिंगर को भोजपुरी में गाते सुना है? जी नहीं, वो नहीं गाते। और लेकिन लेकिन भाई पवन सिंह जहाँ रहते हैं वहाँ कुछ भी हो सकता है। लेकिन अब जो हम आपको खबर बता रहे हैं वो खबर बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इसलिए कि आजकल पवन सिंह से रिलेटेड जो खबरें आ रही हैं कि पवन सिंह के बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, तो आप सभी को पता है कि चार पवन सिंह के बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और उन चारों में से जो तीन प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए पवन ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि हिंदी सॉन्ग के लिए ही गाएंगे। लेकिन उसमें से एक जो गाना है उसके लिए पवन सिंह ने पायल देव की पूरी टीम, फिर जो म्यूज़िक कंपनी है उससे सभी से एक ऐसी ज़िद कर ली कि उस वक्त माहौल गर्म हो गया। सब ये सोच रहे थे कि हो सकता है कि ये चौथा गाना ना आए, लेकिन आपको ये बता दें कि उस वक्त माहौल इसलिए गर्म हुआ कि पवन सिंह के सामने पूरी लिरिक्स यानी कि जो बोल होते हैं गाने के, मुखड़ा, अंतरा, सब कुछ लिख कर आ गया। पवन सिंह ने पढ़ा और फिर पवन सिंह ने कहा कि वो ये गाना भोजपुरी में गाएंगे। सभी उस वक्त सन्न रह गए क्योंकि भाई लिरिक्स तैयार है, संगीत तैयार है, अब ऐसे में सब कुछ बदलना बहुत मुश्किल है। फिर पवन सिंह को समझाया गया, लेकिन पवन सिंह अड़े रह गए। ज़िद्दी तो पवन सिंह शुरू से ही हैं, आप सभी जानते हैं। पवन सिंह ने कहा कि वो भोजपुरी से ही जो है आज हैं, भोजपुरी की वजह से ही जो है आज वो इस मुकाम पर हैं। और ऐसे में जब उनका दिल गवाही किसी चीज़ के लिए नहीं देता, वो काम वो कभी नहीं करते। ये बात सुनने के बाद लोग समझ गए कि पवन सिंह हिंदी में तो ये गाना नहीं गाएंगे, तो पवन सिंह की लाइन को चेंज कर दिया गया। जितने हिंदी सॉन्ग थे उनको भोजपुरी तड़का दिया गया। ऐसे में पायल देव, जिनका मूड काफ़ी ऑफ हो गया था कि पवन सिंह के साथ तो वो हिंदी गाना गाना चाहती थी, पवन के आवाज़ के जादू को वो बखूबी पहचानती है, लेकिन पायल देव के भाई आदित्य देव ने उन्हें समझाया कि सही कह रहे हैं पवन सिंह, उनको अपने भाषा के प्रति एक अलग ही लगाव है, जब वो कह रहे हैं तो बात सही ही होगी। उसके थोड़े ही देर बाद जब पवन ने गाना शुरू किया और उसके बाद जैसे ही पवन को लगा कि पायल देव की लाइन भी भोजपुरी में होनी चाहिए, तो उन्होंने पायल देव से भी जिद कर बैठी कि आपको एटलीस्ट एक लाइन तो भोजपुरी में इसमें गानी ही पड़ेगी। पायल देव ने कहा कि वो बॉलीवुड की टॉप सिंगर हैं, ऐसे में अगर वो भोजपुरी में गाना गाएंगी तो लोग कुछ अलग ही समझेंगे। फिर पवन सिंह वहाँ से उठ गए। माहौल को फिर खराब होता देख आदित्य देव ने पायल देव को समझाया कि क्या हुआ अगर तुम भोजपुरी में गा लोगी तो, वैसे हम भी तो उसी माटी से बिलोंग करते हैं। भाई की बात को समझते हुए पायल देव ने एक मुखड़ा सिर्फ भोजपुरी में गाया और फिर अपने गीतों को पायल देव ने हिंदी में गाया। लेकिन भाई जिद वो तो ऐसी पवन सिंह जैसी कि अपनी बड़ी सी बड़ी बात को पवन सिंह ऐसे मनवा लेते हैं मानो कि भाई वो बात अगर पवन सिंह के सामने आती है तो अगर ना वाली भी होगी तो हाँ में तो हो ही जाएगी। वैसे वीडियो ख़त्म करने से पहले हम आपसे जानना चाहते हैं कि आप कौन से भोजपुरिया स्टार्स के बारे में हमारे और आगे आने वाले वीडियोस में जानना चाहते थे, हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। वैसे आपसे पिछले वीडियो में किया हुआ वादा हमने पूरा किया, आपको इसी गाने के बारे में हमें लेटेस्ट और अच्छी ही जानकारी देनी थी, लेकिन पुख्ता, जब तक हम पुख्ता नहीं होते आपको हम जानकारी नहीं देते। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।